Welcome to my channel. आज हम पढ़ने वाले हैं MPPEB sub engineer के लिए सामान्य विज्ञान संबंधित टॉप टेन प्लस MCQ question. इसमें पहला क्वेश्चन है एक्सप्लेन डीएनए। डीएनए का विस्तार क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक अम्ल। ये होता है डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक अम्ल। डिस्क्रिप्शन को पढ़ेंगे। जीवित कोशिकाओं के गुणसूत्रों में पाए जाने वाले तंतुनुमा अणु को डीएनए कहा जाता है। इसका विस्तृत रूप डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक अम्ल है। डीएनए अणु की संरचना घुमावदार सीढ़ी की तरह होती है। इसमें आनुवांशिक कूट निबद्ध रहता है। इसकी खोज अंग्रेजी वैज्ञानिक जेम्स वॉटसन और क्रिक ने सन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में किया था। इसके साथ इस खोज के लिए इस इनको सन उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। डीएनए का एक अणु चार अलग अलग परमाणुओं से बना है, जिन्हें न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड एक नाइट्रोजन युक्त वस्तु है। इन चार न्यूक्लियोटाइड को एडेनिन, ग्वानिन, थाइमिन और साइटोसिन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असमतापी प्रणाली प्राणी को बता पहचान करना है इसमें। आंसर है इसका सर्प। असमतापी प्राणी की पहचान करें, आंसर है सम सर्प। डिस्क्रिप्शन है इसमें, सभी सरीसृपों की तरह सांप भी ठंडे खून वाले होते हैं, अतः इन्हें एक्टोथर्मिक एक्टोथर्मिक जीव भी कहा कहते हैं। गर्म खून वाले जानवर स्तनधारी और पक्षी होते हैं। अन्य सभी कशेरुकी, उभयचर, सरीसृप, मछली और सभी अकशेरुकी शीत रक्त वाले कोल्ड ब्लडेड होते हैं। गर्म खून वाले जानवरों में शरीर का तापमान स्थिर होता है, जो परिवेश के तापमान से स्वतंत्र होता है, जबकि ठंडे खून वाले जानवरों में शरीर का तापमान परिवेश के तापमान के साथ बदलता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब आपकी उंगली कट जाती है तो अत्यधिक रक्त ह्रास होता को किसकी मदद से रक्त के स्कंदन के द्वारा रोका जा सकता है? आंसर है लघु पट्टिकाओं के द्वारा। जब आपकी उंगली कट जाती है तो अत्यधिक रक्त ह्रास को लघु पट्टिकाओं की मदद से रक्त के स्कंदन के द्वारा रोका जा सकता है। डिस्क्रिप्शन में आएगा, रुधिर प्लेटलेट्स केवल स्तनधारियों के रुधिर में होती है। मनुष्य में इसकी संख्या 1.5 से 3.5 लाख पर मीटर बेस्ड मिलीमीटर बेस्ड क्यू होता है। इसका प्रमुख कार्य रुधिर के स्कंदन में सहायता करना होता है। चोट या घाव पर फटी हुई रुधिर वाहिनी या कोशिका से ज्यों ही प्लेटलेट्स निकलकर वायु के संपर्क में आती है तो यह स्वयं टूटकर रक्त के जमने में सहायता करती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिक्रिया को पूरा करना है। इसमें दिया है calcium hydroxide plus carbon dioxide equal to क्या बनेगा, उसके साथ में जल भी बनेगा। इसका आंसर हो जाएगा कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड साथ में मिलकर के कैल्शियम कार्बोनेट और जल बनाते हैं। सो डिस्क्रिप्शन है इसमें, जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड की अभिक्रिया कराई जाती है तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक प्रबल क्षार व कार्बन डाइऑक्साइड लुईस अम्ल की भांति व्यवहार करता है। फलस्वरूप कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3 व जल H2O प्राप्त होता है। तो इसके समीकरण ये आ जाएगा CaOH का whole twice plus CO2 जो कि बनकर के मिलकर के बनाता है कैल्शियम कार्बोनेट प्लस पानी H2O। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जीव को लोकप्रिय रूप में किसान का मित्र कहा जाता है? आंसर है केंचुआ। केंचुआ को लोकप्रिय रूप में किसान का मित्र कहा जाता है। इसके बारे में डिस्क्रिप्शन से जानेंगे हम। केंचुआ एक कृमि है जो लंबा, वर्तुलाकार, ताम्रवर्ण का होता है। केंचुआ एनिलिडा संघ का सदस्य है। एनिलिडा संघ का सदस्य है। एनिलिडा संघ के जीवों में खुला रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। इनका शरीर लंबा और कई खंडों में बटा होता है। केंचुए के शरीर में लगभग 100 से 120 तक खंड होते हैं। इनके शरीर के खंडों पर आदर्शभूत रूप से काइटिन के बने हुए छोटे छोटे सुई जैसे अंग होते हैं। इन्हें सीटा कहते हैं। एक ही केंचुए में दो लिंगों के अंग पाए जाते हैं, इसलिए इन्हें द्विलिंगीय भी कहते हैं। केंचुआ को किसानों का मित्र भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेंस जो किनारों की तुलना में मध्य में पतला होता है उसको क्या बोलते हैं? उसको अवतल लेंस बोलते हैं। वह लेंस जो किनारों की तुलना में मध्य में पतला होता है उसको अवतल लेंस बोला जाता है। लेंस लेंस एक ऐसा समांग पारदर्शी माध्यम होता है जो वक्र पृष्ठों तथा एक वक्र पृष्ठ तथा एक समतल पृष्ठ से घिरा होता है। लेंस मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक अवतल लेंस होता है, एक उत्तल लेंस होता है। Concave lens and convex lens. अवतल लेंस जो होता है वह यह लेंस किनारों पर मोटा तथा बीच में पतला होता है। इसकी फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। इसे अपसारी लेंस भी कहते हैं। उत्तल लेंस, यह लेंस किनारों पर पतला और बीच में मोटा होता है। इसकी फोकस दूरी धनात्मक होती है। इसे अभिसारी लेंस भी कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस क्षेत्र के लंबवत क्रियान्वित बल का अनुपात जिस पर वह यह कार्य करता है किस रूप में जाना जाता है? आंसर है इसको दबाव के रूप में जाना जाता है, प्रेशर के रूप में। उस क्षेत्र के लंबवत क्रियान्वित बल का अनुपात जिस पर यह कार्य करता है उसे दबाव के रूप में जाना जाता है। प्रेशर या दाब किसे कहते हैं? किसी पृष्ठ के प्रति एकांक क्षेत्रफल पर समान रूप से लगने वाला अभिलंबवत बल को पृष्ठ पर पड़ने वाला दाब कहते हैं। यदि क्षेत्रफल ए पर कार्यरत अभिलंबवत बल एफ हो तो उसका दाब का फार्मूला हो जाएगा P equal to F upon A. इसका दाब का प्रेशर का जो मात्रक होता है वो होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। किसी पृष्ठ पर लगने वाला दाब निम्न बातों पर निर्भर करता है। एक करता है पृष्ठ पर आरोपित अभिलंबवत बल, सेकंड होता है पृष्ठ का क्षेत्रफल पर। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण के साथ एक रासायनिक अभिक्रिया द्वारा हुए पदार्थों के ह्रास को क्या कहा जाता है? पर्यावरण के साथ एक रासायनिक अभिक्रिया द्वारा पदार्थों के ह्रास को क्या कहा जाता है? आंसर हो जाएगा संक्षारण। संक्षारण कहा जाता है। पर्यावरण के साथ एक रासायनिक अभिक्रिया द्वारा हुए पदार्थ के ह्रास को संक्षारण कहा जाता है। डिस्क्रिप्शन में आ जाएगा संक्षारण, इसको इंग्लिश में कोरोजन बोलते हैं। संक्षारण वह प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसमें शुद्ध धातुएं जब वायु तथा नमी के संपर्क में आती है तो उनकी ऊपरी परत अवांछनीय पदार्थों जंगों के रूप में परिवर्तित हो जाती है, जिससे धातुओं का ह्रास होता है। जब धातुएं वायु के संपर्क में आती हैं तो वायु में उपस्थित गैसों से अभिक्रिया करके धातुओं के ऑक्साइड, सल्फाइड व हाइड्रोक्साइड बनाती हैं। लोहे पर जंग लगना संक्षारण का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रबड़ के वल्कनीकरण में प्रयुक्त होने वाली अधातु क्या है? आंसर हो जाएगा गंधक, सल्फर। रबड़ के वल्कनीकरण में प्रयुक्त होने वाली अधातु गंधक होती है। डिस्क्रिप्शन, रबड़ के वल्कनीकरण में प्रयुक्त होने वाली अधातु सल्फर है। प्रत्येक प्राकृतिक रबड़ नरम व चिपचिपा होता है और इसमें प्रत्यास्थता शक्ति कम होती है। वल्कनीकरण प्रक्रिया द्वारा रबड़ मजबूत व लचकदार हो जाता है। प्राकृतिक रबड़ को 3% से 5% तक सल्फर के साथ मिलाया जाता है और 100 से 150 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है, जिससे प्राकृतिक रबर बनता है। अगला क्वेश्चन है, फसल के परिपक्व होने के बाद उन्हें काटना एवं एकत्र करना क्या कहलाता है? इसका आंसर है हार्वेस्टिंग कहलाता है, कटाई कहलाता है। फसल के परिपक्व होने के बाद उन्हें काटना एवं एकत्र करना कटाई कहलाता है। डिस्क्रिप्शन में है, फसल के परिपक्व होने के बाद उन्हें काटना एवं एकत्र करना कटाई हार्वेस्टिंग कहलाता है। कृषि से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण क्रियाएं हैं जुताई, टिलिंग, थ्रेसिंग आदि।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीस्मोग्राफ एक उपकरण है जिसके इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है? आंसर है भूकंप के कंपन दर्ज करने के लिए। सीस्मोग्राफ एक उपकरण है जिसका इस्तेमाल भूकंप के कंपन दर्ज करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट में देखा जाने वाला एक अनुकूलन है कि यह अपने नासा द्वार यानी नथनों को बंद कर सकता है। यह किसको रोकने में मदद करता है? आंसर है रेत को नासा गुहा में प्रवेश करने से। ऊंट में देखा जाने वाला एक अनुकूलन है कि यह अपने नासा द्वार यानी नथनों को बंद कर सकता है। यह रेत को नासा गुहा में प्रवेश करने से रोकता है। डिस्क्रिप्शन है ऊंट के बारे में। ऊंट अपने नासा द्वार यानी नथनों को बंद कर सकता है, जो कि नाक में रेत जाने से रोकता है। लेकिन है ऊंट के पैर चौड़े और गद्दीदार होते हैं जो रेत में नहीं धंसते तथा उसको चलने में मदद करते हैं। तीसरा है, ऊंट के ओंठ मोटे होते हैं जिससे वे रेगिस्तान में पाए जाने वाले कांटों के पौधों को आसानी से खा पाता है। फिर है ऊंट की मोटी चमड़ी उसे धूप से बचाती है। नेक्स्ट है, ऊंट को रेगिस्तान का जहाज भी कहा जाता है क्योंकि वह रेगिस्तान में तेजी से चल और दौड़ सकता है। कोशिकांग जो रासायनिक पदार्थों के भंडारण एवं स्राव में सहायता करता है उसको क्या कहते हैं? उसको गोल्जिकाय कहा जाता है। कोशिकाएं जो रासायनिक पदार्थों के भंडारण एवं स्राव में सहायता करता है गोल्जिकाय कहलाती हैं। डिस्क्रिप्शन में है, कोशिका के कोशिका द्रव्य में कुछ थैलीनुमा संरचनाएं पाई जाती हैं, इन्हें गोल्जिकाय या गोल्जी बॉडी कहते हैं। इसकी खोज इटली के वैज्ञानिक कामिलो गोल्जी ने किया था। गोल्जी बॉडी का निर्माण कुछ थैलीनुमा सिस्टनी तथा कुछ छोटे छोटे वेसिकल एवं कुछ बड़े बड़े वैक्यूओल से मिलकर होता है। यह कोशिका के अंदर स्रावित पदार्थ के संग्रह, स्राव एवं परिवहन में सहायता करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि समतल दर्पण पर प्रकाश लंबवत पड़ता है तो यह किस कोण पर परावर्तित होगा? नब्बे डिग्री पर होगा। यदि समतल दर्पण पर प्रकाश लंबवत पड़ता है तो यह नब्बे डिग्री नाइन्टी डिग्री कोण पर परावर्तित होगा। डिस्क्रिप्शन है दर्पण के ऊपर समतल दर्पण, इसके द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव आभासी, सीधा एवं वस्तु के बराबर होता है। इसका आवर्धन एक के बराबर होता है। किसी वस्तु का प्रतिबिंब समतल दर्पण में देखने के लिए दर्पण की लंबाई वस्तु की लंबाई की आधी होनी चाहिए। यदि समतल दर्पण पर प्रकाश लंबवत 90 डिग्री आपतित होता है तो यह दर्पण के तल से लंबवत 90 डिग्री के कोण पर परावर्तित हो जाती है। परावर्तन के नियम है आपतन कोण बराबर परावर्तन का कोण। जब प्रकाश दर्पण पर लंबवत आपतित होता है तो आपतन कोण 90 डिग्री होता है, अतः उसका परावर्तन कोण भी 90 डिग्री होगा।